हेलो फेंट्स वागत आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल विकास्त्रीवन टैक में तो फेंट्स अगर आप एक यूट्यूबर हैं चोटे क्रेटर हो या फिर बड़े क्रेटर हो तो आप सबी के लिए यूट्यूब की तरफ से एक बहुत बड़ा अपडेट आ गया है आप मेरे चैनल पर न्यूँ है पहली बार मेरे चैनल के उपर आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ओन करके उसे ओल पर सेट कर लें जिससे आपको मेरे आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हमाद चुके हैं अपने लैप्टॉप की स्क्रीन के उपर जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यह निउस वाला सेक्षन जो है यहाँ पे आपको एक अपडेट दिखाई दे रहा है तो आप क्रोम पे जो भी अपनी ब्राउजिक करेंगे उसको यह बिल्कुल सेफ कर देगा ठीक है यहाँ पे turn on now लिखा हुआ है और detail में मैं आपको बताऊंगा आपको simple turn on now वाले option पे क्लिक करना है इस पे क्लिक करते ही आपके सामने यह आगया enhance safe browsing for your account enhance safe browsing turn on enhance safe browsing to get faster and more proactive potential against dangerous website downloads and extension मतलब मान लिजए आपने Chrome में कोई अपना YouTube चैनल open किया हुआ है और उसके साथ साथ आप उसमें और कोई website भी open कर रहे है तो आपने कई बार देखा होगा कि वहाँ पे एकदम से कुछ और खुल के आ जाता है website में जहाँ पे dangerous website होती है ठीक है वहाँ पे वो हो सकता है आपके channel को hack कर दे तो यहीं पे लिखा हुआ है कि अगर आप इसे on कर लेंगे तो आपका channel जो है वो बिल्कुल safe हो जाएगा तो मैं इसे यहाँ से on कर लूँगा और आप इसे off भी कर सकते हैं किसी भी time यहाँ पे लिखा हुआ है you can turn this off at any time ठीक है तो हम यहाँ पे इसे on कर लेंगे इस setting को तो यहाँ पे मैं इस पे click करूँगा और यहाँ पे आप इसे भी पढ़ सकते हैं यहाँ पर भी काफी सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताई हुई है तो मैं आपको एक पॉइंट बता देता हूँ सबसे पहला पॉइंट है keep you safe and is used to improve your security in google apps such as chrome, gmail और chat when you are in signed in यहाँ पर यह बोल रहा है कि जब भी आप किसी भी google chrome के application में या google chrome में sign in करते हैं गूगल के किसी भी app में sign in करते हैं तो वहाँ पर आपकी जो भी आप sign in करेंगे उसके बाद जो भी browse करेंगे आपका channel वहाँ पूरी तरह से safe हो जाएगा ठीक है improve your security for you and everyone on the web आपकी security improve कर देगा chrome के अंदर once you if password are exposed in data breach ठीक है chrome के अंदर आपको पहले safe pop-up window करके आपको बता देगा कि आपका password exports हो गया है आप इसे change कर लें ठीक है यहाँ पे send url from chrome and google apps to save browsing to check them also send a small sample of pages downloaded downloads extension activity and system information overall मैं आपको इसमें overall इसका view दिनूँ तो यह है कि आपकी जो browsing है वो बिल्कुल secure हो जाती है जब आप किसी भी browser से या google apps की किसी भी app से आप login करके ठीक है वहाँ पे कुछ भी browse करते हैं तो आपका youtube channel बिल्कुल safe हो जाता है अगर आप इस setting को on कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको turn on इस वाले option के उपर click कर देना है तो अब आप देख सकते हैं update हो गया आपकी browsing जो account है आपकी browsing का account इसके लिए आपका जो भी data है वो सब safe हो गया ठीक है अब आप कुछ भी browse करेंगे तो आपका youtube channel है वो protect हो जाएगा तो यह वो बड़ा update था जो आप कर लें अगर फिर भी वीडियो से related कोई question है कोई query है तो आप मझे नीचे comment section में comment करके पूश सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तुसे like और share जरूर करें thank you